शिशु संगुपन संस्ता संचली, सविता रमेश फिरोध्या प्रशाला अहमद नगर, कक्षा सात्वी, विशे हिंदी, पाट सात्वा, रहस्य, मेरमिती, सव बेरण अत्निया, पाट सात्वा, रहस्य, लेखक हैं डाक्टर हरीपृष्ण देवसरे, उनका जन्मा 1940 को नापोत मध्यप्रदेश में हुआ था, उनकी मृत्यू 14 नवंबर 2013 में हुई है, प्रस्तुत कहाणी के माध्यम से, लेखक ने बच्चों को अंध विश्वासों से दूर रहते हुए, वईज्यानिक दृष्टिकों को अपनाने के लिए प्रेरित किया है, अधेरी रात थी, चारो और सन्नाता था, शान्ती थी, हाथ फैलाईनों सुष्टा था, कभी-कभी कुत्तों के भोगने की भी आवाज सुनाई पड़ती थी, आधेरात बीच चुकी थी, मामाजी के घर से कुछ दूरी पर सामनी हवेली थी, हवेली में उजाला था, आरियन खेतों को सरपट, सरपट इसकारत है, तीजी से पार करता हुआ, उस और अकेले बढ़ रहा था, उस हवेली में आधे रात के बाद, कल भी ऐसा ही उजाला देखा था, मामाजी ने पहले ही आरियन से कह दिया था, उदर हवेली की ओर, जानेरिक की जरुरत नहीं है, वह हवेली भुतों का डेरा है, आरियन मन ही मन मुस्काने लगा, वह जानता था, कि भुतों कुछ नहीं होते, यह कपोल कलपना है, कपोल कलपना इसकारत हैं जुटी बात, कक्षा में विज्ञान के शिक्षक में वईज्ञानिक दुरुष्टिकोन अच्छी तरह समझाया था, इस रहश्य का पता लगाने का आरियन निच्चे किया, मामाज ने कहा था, इस हविली में पिछले 10-15 सालों से कोई नहीं रहता, पहले उसमें एक जमिनदार का परिवार रहता था, अब जमिनदार का परिवार खत्म हो गया है, उस तरब कोई आता जाता नहीं, एक बार घिशू उधर गया था, बेचारे का बुरा हाल हुआ था, उह बिमार पड़ा, तीन महिने तक खाट पकड़े रहा, उह खाट से उत्रा ही नहीं, इतना बिमार पड़ गया था, आर्यन कर्वटे वदलता रहा, कर्वटे वदलना बेचेन रहना, वो बेचेन हो गया था, आधे रात को उटकर छत्चे उसने हैवेले को फिर से देखा, वहा रोश्नी थी, अधर आया था, यह एक सम्रुद्ध गाउ था, सम्रुद्ध धनवान गाउ था, मामाजी के पास एक विदेशी डिजिटल कैमेरा भी है, यह बात आर्यों को मालूम थी, मामाजी की एक लड़की थी, उसका नाम था कनिश्का, आर्यन ने कनिश्का से कुछ सलाह मश्वेरा क इसकार थे परामर्ष, चर्चा की, दोनों बहादूर थे, अगला कदम उठाने के लिए उन्होंने कमर कस ली, कमर कस ना द्रोड संकल्प करना, इन दोनों ने रहस्य का पता लगाने का द्रोड संकल्प किया अगली सुबह, आर्यन ने मामा जी से कैमेरा मांग लिया, मामा मामे का फोटो उस ने खिचा, और कनिश्का ने मामा मामी के साथ आर्यन के भी फोटो खिचे, मामा मामी जी बहुत खुश थे मामा जी ने कैमेरी की तारिप करते हुए कहा, रात में, मामूली रोश्नी में बिना फ्लेश गन के भी यह तस्वीर खींच लेता है, कामाल का लेंस लगा है इसमे, आर्यन ने यह कैमेरा अपने ही पास रखा था कैमेरा पाकर, आर्यन और कनिश का बहुत प्रसन्न थे, वे दोनों रात होने का इंतजार करने लगे और रहस्य का पता लगाने का यह अच्चा आउसरोणी मिला था अंधेरा होते ही, दोनों घर से निकल पुडे, हवेली सामनी थी, अंदर से हशी और कह कहों की आवाजे सुनाई पड रही थी कहो कहो इसका आरते जोर थे हसने अंदर से जोर जोर से हसने की आवाज सुनाई पड़ रही थी आर्यन और कंशकने पहले चारो और धान से देखा कही कोई खत्रा नहीं था वे दबे पाव हवेली में चले गए बीचो बीच एक बड़ा कमरा था बीचो बीच इसका आरते हैं मत्यभाग में एक बड़ा कमरा था उसका दरवाजा अंदर से बंद था खिड़किया नीचे से बंद थी लेकिन उपर से खुली थी बड़ी साउधानी से आर्यन ने अंदर छाग कर देखा हट्टे कट्टे मूटे तगडे बड़ी बड़ी मुचों वाले कई लोग पगड़ी बांदे बैठे थे उनके साथ कमीज और पैंट पहने हुए भी कुछ लोग थे उनके आखों से आग बरस रही थी आखे लाल लाल थी सबके चेहरे डरावने थे उस समय वे खाने में मस्त थे कोई हड़ी चबा रहा था तो कोई रोटिया तोड तोड कर मुह में डाल रहा था आर्यन ने उनी ध्यान से देखा उनके गले में कार्तुसों की पीटी लटक रही थी बंदुके और तलवारे भी रखी थी कुछ लोग लुडके हुए पड़े थे अने आराम कर रहे थे आर्यन ने इशारा किया कनिशकाने बड़ी सावधानी से कैमेरा निकाला गैस बत्तियों की रोष्णी इतनी तेश थी कि बड़ी आसानी से फोटो लिया जा सकता था बस उसने फटाफट कई फोटो खीचे और वे दोनों घर की और चल पड़े अगले दिन सवेरे सवेरे आर्यन ने साइकिर उठाई और नारायमपूर की और चल पड़ा वहाँ फोटोग्राफर की एक दुकान थी सभी फोटो तैयार करा कर शाम तक वह लवट आया कनिश्काने अपने पिताजी से कहा आप कहिते हैं भोटो के पईर उल्टे होते हैं उनकी चाया नहीं होती उनके फोटो नहीं ले सकते लेकिन कल रात हम भोटों के डैरे पर गए थे वहाँ कुछ फोटो लिये है जरा देखे तो उन्होंने फोटो पिता जी को दे दिए मामा जी परेशान हो उठे उन्हे एसा खतर्णा काम पसंद नहीं था फोटो देखकर उनकी आखे खुली की खुली रही आखे खुली की खुली रहना यह मोहाव राहे इसकार ते चकित रह जाना मामा अच्चरे चिकित हो गए और बूले तो क्या भूत इंसानों जैसे होते हैं इंसानों जैसे नहीं इंसान ही भूत है देखे न इनके पईर सीधे है इनकी छाया भी है और इनका फोटो भी आ गया असल में भूत उत की अफवाह है अफवाह इसका अर्थ है उड़ती खबर हवेली में भूत है यह उड़ती खबर है यह छूट है कोई हवेली की तरफ न जाए उनका रहस्य न खुले इसलिए उन्होंने भूत होने की अफवाह फाईलाई है यदि लोगों का आना जाना रहता तो यह लोग वहां आपना क्रिया कलाप कैसे चलाते है फिर कुछ मुझे इस मामले में बहुत गडबड लगती है आरियन ने मामाजी से कहा थानेदार ने फोटो देखते ही कहा इन डाकों के गिरोह ने कई वर्षों से बहुत ही उत्पात माचा रखा है उत्पात उधम उपद्रव डकेती राहजणी इनका बेशा है डकेती इसकार्थे रास्ते में लूट पात और ये रास्ते में भी लोगों की लूट पात करते हैं कई वर्षों से इनकी तलाश की जा रही है इनको पकड़ने के लिए पुलिस ने अपना खून पसीना एक कर दिया था खुन पसीना एक करणा यह मोहाव रहे इसका आर्थ है कड़ी महनत करणा यह जो पुलीस है यह बहुत दिनों से इनको पकड़ने के लिए महनत कर रहे लेकिन यह मिल नहीं पार है शाबाश तुम दोनोंने बहुत ही बहादोरी का काम किया है कहा ही ये आप तयारी किजिये ठिकाना मैं बताता हूँ आर्यन ने कहा उस राग भूतों के डेरे पर पुलीस ने छापा मारा दोनों और से गोलिया चली सवेरा होते होते डाकों ने हतियार डाल दी हतियार डालना इसकार्थे आत्म समर्पन करना यहों मोहाव राही डाकों ने खुद को पुलीस के हवाले कर दिया उनके कुछ साथी मारे गई और कुछ पकड़े गई गाउ आलोने हवेली में बसे भूतों को देखा तो चकित रह गए सभी डाकों के आतंक से मुपत हो गई आतंक इसकार्थे दहशत भई सभी गाउ वाले डाकों के दहशत चे छुट गई जिला कलेक्टर नी आर्यन और कनिक्षा की बहादुरी के कारण उनके नाम राष्ट्रपती कार्यले को भेजवा दिया आने वाली गुनतंत्र दिमस्पर महा महित राष्ट्रपती के हाटों उनका वीरता पुरस्कार से सम्मानी किया जाने वाला है यहां आर्यन और कनिशकाने बड़ी बहाद दुरी से हवेलिका रहस्य खोला ही और सभी डापों की दर्शत से गाउवालों को मुप्त किया है